खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाइए और हां, फर्स्ट इंडिया को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। श्रम राज्य मंत्री Tikaram Jully ने ऐसा बयान दिया कि अलवर में डर का माहौल पैदा हो गया। जूली का आरोप है कि अलवर में महामारी फैलाने के लिए इन लोगों को यहां रखा जा रहा है। अलवर कोई चारागाह नहीं कि यहां उन्हें भेज दिया जाए। दरअसल जिक्र किया जा रहा है चीन से, वुहान से आने वाले उन लोगों के लिए जिनकी स्क्रीनिंग पहले दिल्ली में होगी। अगर कोई संदिग्ध हुआ तो उसको दिल्ली रोका जाएगा, बाकी को अलवर शिफ्ट किया जाएगा और अलवर उनको आइसोलेशन में पंद्रह दिन के लिए रखा जाएगा। उसके बाद फिर उनको अलग अलग जगह भेज दिया जाएगा। लेकिन मंत्री साहब कहते हैं कि ये कोई चारागाह नहीं है जहां किसी को भी लाया जा सके। मेरे सहयोगी अश्विनी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। अश्विनी, ये किस तरीके का बयान है? जल्दबाजी में दिया गया बयान या फिर जानबूझकर दिया गया बयान? और क्या बयान देने के बाद मंत्री साहब ने माफी मांगी, कहा कि गलती हो गई?
देखिए, साफ तौर पर राज्य मंत्री Tikaram Jully का यह बयान आया कि अलवर कोई चारागाह नहीं है कि चाइना से लाए गए भारतीयों को यहाँ छोड़ दिया जाए, यहाँ संक्रमित हो सकते हैं, महामारी फैल सकती है। हम लोग यहाँ मेडिकल कॉलेज चाहते थे और ये यहाँ पर उन लोगों को डिपोर्ट कर रहे हैं जो लोग चाइना से लाए जा रहे हैं, जो संक्रमित हो सकते हैं। लेकिन ये बात साफ होगी कि वो लोग संक्रमित नहीं है, उन्हें आइसोलेशन में रखा जाएगा, चौदह दिन बाद उन्हें फ्री घर करके घर भेजा जाएगा। अगर उसमें चौदह दिन में मॉनिटरिंग की जाएगी, अगर कोई भी व्यक्ति संक्रमित मिलता है, सस्पेक्ट मिलता है, तो दिल्ली में उसका इलाज होगा। इन छात्रावासों में सिर्फ उन्हें रखा जाएगा। मेरे साथ खुद Tikaram Jully हैं। आपका बयान ये है कि चारागाह नहीं है और आप विरोध करते हैं उन लोगों को यहाँ आने का, इस विरोध का मुख्य कारण क्या है?
देखिए, मुख्य कारण ये है कि ये Corona virus जो है एक बड़ी महामारी है और जिसके लिए पूरा विश्व चिंतित है और ख़ास तौर से डब्ल्यू एच ओ ने भी इसे महामारी घोषित किया है। ये जिस मेडिकल कॉलेज में, हॉस्पिटल के अंदर इन लोगों को लाने की बात की जा रही है, ये इसके लिए हम पिछले छः साल से संघर्ष कर रहे हैं। हमने पोस्ट कार्ड लिखा, हमने धरने किए, हमने प्रदर्शन किए कि इसको नहीं, आप बात सुनिए, मेरे मे, मेरी बात सुनिए, आप पूरी बात सुनिए, मैं वही बता रहा हूँ।
ये बात तो हुई मेडिकल कॉलेज की कि ई एस आई की मेडिकल कॉलेज बनानी थी। अपन बात कर रहे हैं कोरोना वायरस से,
आपने उस समय तो ध्यान नहीं दिया और आज जब आप पे दिक्कत आई है तो आपने तुरंत अलवर को चुन लिया कि अलवर में लोग नहीं रहते, यहाँ कोई ऐसी पहले से कोई ऐसी सुविधा उपलब्ध नहीं है, यहाँ पेशेंटों को लाएंगे, अगर उसमें कोई इसका पॉजिटिव आता है या कोई रोगी आता है तो वापस फिर दिल, दिल्ली लेके जाएंगे।
पर ये शायद आपको पता होगा कि स्क्रीनिंग करके लाएंगे, कोई भी पॉजिटिव हो गया, सस्पेक्ट होगा, उन्हें दिल्ली रोका जा रहा है, उन्हें अलवर नहीं भेजा जा रहा है।
नहीं, मैं इस बारे में वाकिफ़ हूँ, लेकिन फिर भी देखिए, महामारी को फैलने से हमें रोकना है।
तो हिंदुस्तान में उन लोगों को कहाँ रखें? क्या हिंदुस्तान किसी कोने में लोग नहीं है? और क्या वो लोग हिंदुस्तानी नहीं हैं जो चाइना से इनको बचाने की कोशिश की जा रही है?
नहीं देखिए, मैं आ, उनसे कोई हमें ऐतराज़ नहीं है किसी भी चीज़ का, लेकिन मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि जो हॉस्पिटल चल रहे हैं, जहां सारी सुविधाएं हैं, वहां इनको रखा जाना चाहिए। यहाँ कुछ भी नहीं हॉस्पिटल के अंदर, तो पचास बेड का हॉस्पिटल है जिसमें रोजाना तीस पैंतीस।
शायद शायद कहीं कहीं ये बात हुई है, हॉस्पिटल में नहीं रखा जा रहा है, कहीं शायद कहीं ये बात हुई हो मंत्री जी कि आपके पास पूरी बात नहीं आई हो। उन्हें हॉस्पिटल में नहीं रखा जा रहा, हॉस्पिटल को भी अलग रखा गया है, हॉस्टल्स में रखा गया है। यहाँ नर्सिंग नर्सेज के लिए, बॉयज़ और गर्ल्स के लिए तीन अलग अलग हॉस्टल हैं, आठ सौ से ज़्यादा उनकी कैपेसिटी है। आप कई बार खुद दौरा उसका कर चुके हैं। उन हॉस्टल्स में आइसोलेशन में रखा जाएगा, हॉस्टल से बाहर कोई नहीं आएगा और ना ही उनसे कोई मिलेगा।
देखिए, आपकी बात सही है, लेकिन मान लो कोई संदिग्ध है, फिर उसको वापस लेके दिल्ली भगेंगे, यहाँ पे कोई सुविधाएं तो है नहीं अलवर के अंदर, तो इसलिए पहले उनको दिल्ली रखा जाए।
तो आप क्या आप क्या सुझाना चाहते हो?
अश्वनी अश्वनी उनसे बहुत बेसिक सवाल कीजिए और उनसे यह कीजिए कि अगर कोई अलवर का युवक जो वुहान में रहता है और वो संदिग्ध नहीं है, उसको अगर यहां लाया जाएगा तो भी क्या Tikaram Jully साहब यही कहेंगे उसको अलवर से बाहर कर दीजिए, ये कोई चारागाह नहीं है, तब भी यही कहेंगे?
स्क्रीनिंग होके तो देखिए, अगर जूली जी, अगर अलवर का कोई भी छात्र जो है वो एम बी बी एस कर रहा है, वो वुहान से यहाँ लाया जाता है, वो संक्रमित भी नहीं है, स्वस्थ है, दिल्ली की स्क्रीनिंग में तय होता है कि वो स्वस्थ है और अलवर भेजा जाता है, क्या आप उसका विरोध करेंगे?
नहीं, उस चीज़ का विरोध नहीं है, मैं विरोध इस चीज़ का नहीं कर रहा हूँ, मैं विरोध कर रहा हूँ सिस्टम का।
तो क्या Tikaram Jully साहब, अश्वनी सवाल कीजिए, क्या टीकाराम जूली साहब जिलेवार अपनी विधानसभावार लोगों को बांट रहे हैं?
ये कौन सा सिस्टम है? आ, आपको आज ये हॉस्पिटल कहाँ से ध्यान आ गया? ऐसे हॉस्टल तो और भी है, अगर आप हॉस्पिटल का उपयोग नहीं कर रहे तो किसी भी हॉस्टल में आप रख लीजिए ना।
एक तरफ वो देश एक की बात करते हैं, वो कहते हैं कि सब एक है, और दूसरी तरफ सिर्फ अपनी विधानसभा में वोटों की राजनीति के लिए युवकों को बांट रहे हैं, देश को बांट रहे हैं।
निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर जूली जी, क्या ये वोटों की राजनीति है कि क्या हम ऐसे सेंटर्स बनाए जाएं कि भारत की हर विधानसभा में एक सेंटर हो जहां ऐसे लोगों को डिटेंशन करके रखा जाए और चौदह दिन बाद उनको अगर वो स्वस्थ होते हैं तो फ्री कर दिया जाए? क्या ऐसा लगता है आपको? क्या भारत के किसी भी हिस्से में इन लोगों को इस तरह नहीं रख सकते? क्या ये जो हज़ार करोड़ के आसपास जो पैसा लगा, क्या ये भवन खाली है, इसमें काम नहीं आ सकता? क्या वो हमारे लोग नहीं है?
नहीं, वो हमारे लोग हैं। ये आपत्ति, विपदा, ये महामारी किसी एक की नहीं है, नहीं अलवर की है, नहीं ये राजस्थान की है, नहीं भारत की है, पूरे विश्व की है। इसके बारे में पूरा विश्व चिंतित है। मैं तो ये कहूँगा कि
लेकिन
सर ये
इसके लिए
हम भारत एक होने की बात करते हैं, हम हर इंडियन के लिए बात करते हैं, और गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं ये कोशिश की होगी, राजस्थान गवर्नमेंट ने भी कोशिश की जी।
छोड़िए, अश्वनी ये पूछिए कि क्यों ये कहा गया कि चारागाह है, क्यों ये कहा गया कि चारागाह अलवर नहीं है? और सवाल ये पूछिए, एक तरफ तो सी डबल ए का विरोध इस बात को लेकर करते हैं कि धार्मिक आधार पर बंटवारा नहीं होना चाहिए, और दूसरी तरफ देश के ही युवकों के लिए जो चीन के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं वो अगर आ रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि अलवर मत लेकर आइए, कोई चारागाह नहीं। अपना स्टैंड क्लियर तो कीजिए कि चाहते क्या हैं।
निश्चित तौर पर ये एक बड़ा सवाल है। मैंने एंकर भी कर रहे हैं कि अपना स्टैंड क्या है। हम कहते हैं सी ए ए की जब बात आती है तो बात आती है कि हम जब जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान या दूसरी जगह पे कुछ लोगों को छोड़ दिया गया है और जब ये इंडियन जब ये इंडियन यहाँ आ रहे हैं तो हम विरोध कर रहे
सी ए का इसका कोई मतलब ही नहीं है। नहीं, ऐसा है, मे, मेरी बात सुनिए, इस हर चीज को पाकिस्तान, हिंदुस्तान, सी ए, ये ये इस चीज से कोई मतलब ही नहीं इस चीज का, इसका सी ए क्या लेना देना है?
हैं, तो ये तो इंडियन है, क्या हम इन्हें नहीं, नहीं लाएं?
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा नहीं लेकर आइए, मैं ये कह रहा हूँ जहाँ सारी सुविधाएं वहां लेकर आइए, जो सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है वहां लेके जाइए।
तो सारे लोग बीमार नहीं है, और अगर जो बीमार नहीं है उसको भी बीमारों के साथ रखेंगे तो वायरस उनको भी फैलेगा।
नहीं बीमा तो ऐसी और भी जगह है बड़े शहरों में जहाँ बड़े हॉस्पिटल है। आप मेरी बात का गलत मतलब निकाल रहे हैं।
ठीक है, ठीक है अश्वनी,
नहीं, आपने तो ये
मैं मैं
यकीनन बात
कहा था कि
आपको
गलत तरीके से कही गई है। अश्वनी एक और सवाल कीजिए,
चारागाह अलवर नहीं है, तो
नहीं है अलवर,
अगर अगर चीन से,
चारागाह में तो पशु छोड़े जाते हैं।
नहीं, यही तो मैं कह रहा हूँ, अलवर चारागाह नहीं है।
अश्वनी सवाल कीजिए, अगर चीन से सैलानियों का एक ग्रुप आता है, वो जयपुर उतरता है
आप जो जिस चीज को जिस चीज की सुविधाओं की
जी
और स्क्रीनिंग में यह तय
जरूरत है
जी
होता है कि उनको कोई वायरस नहीं है, क्या उनको अलवर आने से रोक दिया जाएगा?
वहां आप उनको रखिए।
उनको अलवर घूमने नहीं दिया जाएगा? उनको कहा जाएगा कि आप अलवर में एंट्री मत कीजिए, चारागाह नहीं है? यह किया जा सकता है?
देखिए, एक और सवाल ये है कि अगर कोई टूरिस्ट आता है, जयपुर में स्क्रीनिंग होती है, ये पता लगता है कि वो स्वस्थ हैं, तो क्या उन्हें घूमने से भी रोक दिया जाएगा अलवर में?
नहीं, देखिए, आप बात का बतंगड़ मत बनाइए, मीडिया किसी चीज को किसी से मत जोड़िए। आप अगर इस प्रकार का कोई सस्पेक्ट है, देखिए कोई सस्पेक्ट अगर लग रहा है तो उसका जो भी आगे का ट्रीटमेंट है उसके लिए कार्रवाई की जाए।
नहीं, आपके आपका जो बयान है, लेकिन हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जो सस्पेक्ट भी नहीं है, जो पॉजिटिव भी नहीं है।
आप मेरी बात नहीं समझ रहे हैं, मेरी बात नहीं समझ रहे हैं आप, आप इसका गलत अर्थ निकाल रहे हैं। मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि जहां सारी सुविधाएं हैं वहां उन लोगों को रखा जाए, ये नहीं कि उनकी चक्री बना दी जाए, अलवर ले जा रहे हैं फिर वापस उनको कहीं लेके जा रहे हैं।
आपका ही श्रम विभाग है, जो केंद्र का श्रम विभाग है, वो ये मानता है कि स्वस्थ लोग हैं और उन्हें हॉस्टल में आइसोलेशन में रखना है, और इस बीमारी में गाइडलाइन नहीं आई है कि अगर वो सस्पेक्ट नहीं है तो उन्हें होम आइसोलेशन में भी रखा जा रहा है। अलवर में जो एक युवक यहाँ पर आया है, जो चाइना से यहाँ पे आया, उसे हो सकता है कल तक होम आइसोलेशन में भेज दिया जाए। तो जो होम आइसोलेशन में रहने लायक हैं, क्या उन्हें एक हॉस्टल के आइसोलेशन में रखना गलत है? फिर हम क्यों नहीं उनको अलवर में रख सकते हैं और वो इंडियन है?
नहीं, हमने अलवर हॉस्पिटल के अंदर रखा है ना, अलवर का बंदा है, सस्पेक्टेड है, उसको या आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है, उसके अंदर हम रख रहे हैं ना
वो अलवर का बंदा भी हो सकता है और राजस्थानी भी है,
अश्वनी एक और बेसिक सवाल कीजिए, मैं ये चाहता हूं कि
अलवर में, हमने किसने मना किया है?
तो उन
वो
रखा है उस
उन लोगों का विरोध क्यों?
इस चीज के लिए साफ स्पष्ट करें।
नहीं, विरोध
उन्होंने कहा कि अलवर
वो
उस जगह का है।
कोई चारागाह नहीं है।
अलवर का है इसलिए उसको रखा जा रहा है।
नहीं नहीं
अश्वनी उन्होंने कहा कि अलवर कोई चारागाह नहीं है।
अगर वो राजस्थानी है तो नहीं रखा जाए, या भारत का है।
चारागाह वो जमीन होती है जहां पर पशुओं को रखा जाता है।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ये आप ये बात का बतंगड़ मत बनाइए। मेरे कहने का
जी
क्या हिंदुस्तानी जो बाहर के
मतलब ये है कि जहां जो सुविधाएं अगर
जी
देश में रह रहे हैं वो अगर हिंदुस्तान आए, अलवर आए, तो क्या उनको पशुओं की तरह ट्रीट किया जाएगा?
हमारे पास है तो वो दीजिए आप।
उनको कहा जाएगा कि ये चारागाह नहीं है? ये किस तरीके का लॉजिक है? क्या इन शब्दों को मंत्री साहब वापस लेंगे?
निश्चित तौर पर वही सवाल है। आपने आपने कहा कि अलवर चारागाह नहीं है, आपने कहा अलवर चारागाह नहीं है, उन लोगों को उन लोगों को यहाँ नहीं लाना जाना चाहिए।
मैंने कहा है,
चारागाह में पशु लाए जाते हैं, जो इंडियंस बाहर से एम बी बी एस कर रहे हैं, चारागाह में किसको रखा जाता है?
मैंने तो ये नहीं कहा। आप कह रहे पशु के लिए, आप कह रहे पशु के लिए कोई भी रह सकता है, ये क्या मतलब हुआ?
क्या क्या चारागाह में लोगों को रखा जाता है?
आप ऐसा है, मेरी बात सुनिए, नहीं नहीं, आपकी इंटेंशन गलत है और आप जानबूझ के इस बात को घुमा रहे हैं।
चारागाह किसके लिए होते हैं?
मैंने नहीं कहा पशु के लिए, आप खुद आ, आप वर्ड पशु यूज कैसे कर रहे हैं?
नहीं, ऐसा ऐसा आपने चारागाह का नहीं, आपने कहा चारागाह, आप चलिए चलिए चारागाह भूमि जो होती है वो किसके लिए होती है?
आप बताइए, आप आपने पशु कैसे कह दिया? आप पहले इंसानों और पशुओं के, नहीं नहीं अश्विनी जी मेरी बात सुनिए, इंसान और पशुओं के बीच में फर्क करना सीखिए पहले।
इसका अर्थ इसका अर्थ यही तो हुआ ना। जी जी, यही तो हम कह रहे हैं,
आप इंसान और
अश्वनी, उनको कहिए कि इंसान और इंसान में फर्क करना छोड़ दीजिए,
यही तो हम कह रहे हैं कि जो इंडियंस जो हैं एम बी बी एस कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं,
मैं
समस्या खत्म हो
किसी और कारण से।
आपको दूसरी चीज कह रहा हूं, जहां सारी सुविधाएं हैं, जहां सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, वहां क्यों नहीं रख रहे इनको?
जाएगी।
अलवर आज कैसे याद आ रहा है इनको? जिस बिल्डिंग में आप रख रहे हो उस बिल्डिंग चलाने के लिए हमने कितने संघर्ष किए हैं, तब याद नहीं आया कि यहाँ पर हॉस्पिटल चलना चाहिए। यहाँ के मजदूर बेचारे परेशान हो रहे थे, तब याद नहीं आया कि हॉस्पिटल चलना चाहिए। मे, मेरा विरोध इस चीज का है
ये आपकी ये इस इस डिमांड में आपके साथ कोई विरोध किसी का नहीं है कि वहां मेडिकल कॉलेज चलना चाहिए, उसको स्टेट गवर्नमेंट चलाए, उसको सेंट्रल गवर्नमेंट चलाए।
नहीं, मेरा विरोध आ, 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 आपकी इंटेंशन से है, आपकी बातों से, आपके बात करने के तरीके से।
जी जी
आप मेरी बात को बार बार घुमा रहे हैं। मैं जो कह रहा हूं वो हमारे भाई हैं जो चीन के अंदर है, उनका भारत, उनको भाइयों को भारत में लाने की बात कर रहा हूं मैं, लेकिन उनको यह भी कह रहा हूं कि जहां सुपर स्पेशलिटी सुविधाएं जहां मौजूद है वहां उनको रखा जाए।
हम्म लेकिन भाइयों को चारागाह में छोड़ने की बात कर रहे हैं, वहां उनको रखा जा रहा है।
अलवर क्यों रख रहे हैं आप बताइए?
शायद आपकी पूरी
ठीक है ठीक है अश्वनी
नहीं, मेरी पूरी
जानकारी अगर ये नहीं।
अश्वनी अश्वनी ठीक है, वो अपनी बात पर कायम है, तो उनसे बस यही पूछ लीजिए कि उन्होंने जो बयान दिया क्या वो अपने
जानकारी है, मेरी पूरी जानकारी है, मैंने पूरी जानकारी कर ली है, कोई ना कोई कारण है तभी यहां रख रहे हैं।
जी
स्टैंड पर अभी कायम है या उसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं? वो कहना चाहते हैं कि मंशा सही नहीं थी, ठीक है, शब्द निकल गए, माफी मांगते हैं।
निश्चित रूप से आखिरी आखिरी सवाल आपसे कर लेता हूं। निश्चित रूप से आप आपसे आखिरी सवाल पूछता हूं, जो आपने बयान दिया क्या उस पर अभी स्टैंड करते हैं, कायम है
कौन से पे?
जो बयान आपने दिन में दिया?
हाँ नहीं, मैंने दिया है, मैं इस बयान पे अपने पे कायम हूं कि उन लोगों को सुपर स्पेशलिटी जहां सुविधाएं वहां शिफ्ट किया
अश्विनी ठीक है, लेकिन
जो लोग बीमार नहीं
जाए, अलवर नहीं।
सवाल मेरा यह है कि उस पर माफी मांगना चाहेंगे कि
हैं उनको भी।
उनको भी वहीं पे उनकी स्क्रीनिंग तो आप कर रहे हैं ना, अगर उसमें बीमार हुआ तो फिर
इंटेंशन गलत नहीं थी।
लेकिन लेकिन
वापस लेके जाएंगे आप।
क्या आप उस पर ये कहेंगे कि आपकी इंटेंशन गलत नहीं है? क्या आप उनको चारागाह वाली बात पे कोई माफी मांगना चाहेंगे?
अब जबरदस्ती इस चीज का मेरे पास कोई जवाब नहीं है। ये किस चीज की माफी मांगू मैं?
नहीं। हम्म हम्म
आ, आपकी इंटेंशन गलत है। आप मीडिया के देखिए
क्या चारागाह के साथ, क्या चारागाह की आप बात कर रहे हैं, अलवर में नहीं घुसने देने की बात कहते हैं, आप उनको नहीं रोकने देने की बात कहते हैं, क्या उसमें इंटेंशन सही है?
देखिए आज मेरी बात सुनिए, आज हर व्यक्ति डरा हुआ है इससे, coronavirus से।
आपके बयान से ज्यादा डर गए हैं। पी एम ओ और सी एम एच ओ को अलवर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी है और ये कहा है कि कोई डर की बात नहीं है।
देखिए मेरी बात सुनिए, ये वायरस के डर की बात नहीं है तो क्यों पूरा विश्व भयभीत है, क्यों डब्ल्यू एच एन ओ इसको महामारी घोषित किया है?
हम्म हम्म
आप उस चीज को भी समझिए। आप सारी चीजों को इस चीज के अंदर मत लेके चलिए।
हम्म हम्म
चलिए सर, शुक्रिया शुक्रिया अश्वनी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
आज जो स्थिति जो
हम उम्मीद कर रहे थे कि मंत्री साहब थोड़ी सी संजीदगी दिखाते हुए कहेंगे कि चलिए ठीक है, वो अलवर के लिए कुछ ज्यादा चिंतित थे इसलिए इस तरीके का बयान दे दिया गया और अगर इससे किसी की भावनाएं आहत होती हैं तो माफी मांगे, लेकिन अफसोस वो माफी नहीं मांगते हुए उल्टा हमारे ऊपर ठीकरा फोड़ते हुए, यानी कि मीडिया के ऊपर, कि हम गलत इंटेंशन से खबर को उठा रहे हैं, जबकि उन्होंने कहा कि अलवर कोई चारागाह नहीं, जहां पर किसी को भी लाया जा सके। क्या वाकई में हिंदुस्तान के अंदर हिंदुस्तानियों को ही अलग अलग कर दिया जाएगा? अपने आप में एक बड़ा सवाल है। लेकिन इससे जुड़ी एक और बड़ी खबर है, कोरोना